प्रधान मंद्री नरेंदर मोदी आज जम्मू कश्मीर पहुँचे जहां उन्होंने अस्पताल स्पोर्ट्स कॉंपलेक्स काउद खाटन किया साथ ही वैशनो देवी उनिवर्सिटी के पांचवे दिक्षान समारू में शिर्कत करते हुए छातरों को मूल मंत्र भी दिये जम्मू कश्मीर में विकास का संदेश लेकर प्रधान मंति नरेंद मोदी मंगलवार को कटरा पहुचे जहां उन्होंने सबसे पहले श्राइन बोर्ध द्वारा बनवाये गए अत्यादुनिक सुधाओं से लैस सुपर स्पेशालिटी इस्पताल का उधगाटन किया इसके बाद प्यम मोदी माता वैशनो नेवी उनिवरस्टी के पांचने दिक्षान समारू का हिस्सा भी बने कारकरम को संबोधित करते हुए उन्होंने चात्रों को सपने देखने और आगे बढ़ने का मूल मंत्र दिया इस दोरान प्यम में लड़कियों की जमकर तारीफ करते हुए कहा लड़कियों ने लड़कों से जादा मैडल हासिर की है ऐसे में हो सकता है कि कुछ दिनों में लड़के गोल्ड मैडल के लिए रिजर्वेशन की मांग करने लगे दिक्षान समारों में शिर्कत करने के बाद प्रधान मंति नरेन मोदी ने स्पोर्ट्स कॉंपलेक्स का उधगाटन कर रैली को संबोधित किया जहां प्यम ने जीवन में खेलों की एहमियत बताते हुए खेलों के प्रती युवाओं को प्रोथसाहित किया अगर खेल नहीं है तो जीवन में खेलना भी बड़ा असंबव हो जाता है जो खेलता है वही खेलता है रैली के दोरान प्यम ने अस्पताल के लिए जमीन देने वाले लोगों की जमकर तारीफ की जिद गाओं ने ये जमीन दी है और जिसके कारण ये अस्पताल बना है उन गाओं को ये लोगों के लिए फ्री हेल्थ की व्यवस्ता की गई है मैं उन गाओं वालों को रुदेश से अभिननन करना चाहता है अडल विहारी बाजपे की बात याद करते हुए पियम मोदी ने भी इंसानियत, कश्मीरियत और जमहुरियत से जम्मू कश्मीर को नई उचाई पर ले जाने की बात कही कश्मीरियत और जमूरियत इंसानियत कश्मीरियत और जमूरियत इन तीन मजबुत की पीलर उपर हमने जमू कश्मीर को नहीं उचाई उपर ले जाना है साथ ही इस दौरान उन्होंने विकास के जिन्डे को दोराते हुए कहा कि विकास से ही सबी समस्याओं का समाधान संभव है और केन सरकार जमू कश्मीर के विकास के लिए कंदे से कंधा मिलाकर चलने के लिए तैयार है नरेंद्र मोधी प्रधान मंत्री बनने के बाद तकरीबन आठ बार जम्मू कश्मीर का दौरा कर चुके हैं जो दिखाता है कि यह उनकी कश्मीर पॉलिसी का कोई हिस्सा है और यही वज़ा है कि प्रधान मंत्री एनाइटी विवाद पर बोल कर कोई नया मुद्दा नहीं उचालना चाहते थे देखते रहे यह जी विलाइफ क्योंकि यहां है खबरे लगातार